Hello everyone, मैं हूं मोहम्मद सोहेल, आपके सामने स्टॉक पे बात कर रहा हूं यूनियन बैंक ऑफ इंडिया, और ये यूनियन बैंक ऑफ इंडिया का वन डे का कैंडल चार्ट है। अगर आप पहली बार यूट्यूब चैनल पे आए हैं तो यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करिए। दोस्तों, प्रीवियस टाइम मैं आप लोगों को स्टॉक में एंट्री दिया था दोस्तों फोर्टी थ्री रुपीज़ पे, जिधर फोर्टी थ्री रुपीज़ का लेवल जो हमारा बन रहा था वो हमारा प्रीवियस ब्रेकडाउन लेवल से बन रहा था। मैं आपको पहले ही सजेस्ट किया दोस्तों, स्टॉक लेवल ब्रेक कर गया, स्टॉक के अंदर न्यू लेवल्स आए हैं। अगर स्टॉक न्यू लेवल पे सस्टेन करना चाह रहा है तो पब्लिक की डिमांड देखेगा कि न्यू स्टॉक लेवल जो है उसके ऊपर उसके हिसाब से सस्टेन करेगा नहीं करेगा। अब पब्लिक का डिमांड जो है स्टॉक का प्राइस को ऊपर ही रखना है विदाउट एनी डिप्रिसिएशन। स्टॉक ने क्या किया, अपना ब्रेकडाउन लेवल ब्रेक करके जो ये न्यू लेवल्स बनाया है न्यू लेवल्स पे सस्टेन किया, उसके हिसाब से बार बार बाउंस बैक हो रहा था। तो मैं आप लोगों को सजेस्ट किया था 43 पे एंट्री लो। अगर स्टॉक लेवल यहाँ से ब्रेक कर रहा तो आपका फाइनल ब्रेकडाउन लेवल कहाँ पे बना दोस्तों, फाइनल ब्रेकडाउन लेवल बना 36 रुपीस पे, सॉरी ब्रेकआउट लेवल कहाँ पे बना 36 रुपीस पे। अगर 43 के लेवल पे आप एंट्री लिए हो, अगर वहां से स्टॉक ट्रेंड के लेवल को ब्रेक कर रहा तो दोस्तों आप लोगों को इधर 36 रुपीस के पास एवरेज स्ट्रेटेजी मेंटेन करनी पड़ेगी। कंप्लीटली सजेस्ट कर दिया और एवरेज तो मेंटेन नहीं करनी पड़ी, अपने फाइनल ब्रेकडाउन लेवल के हिसाब से हमारे 50 के टारगेट अचीव हो चुके हैं। अब 50 के टारगेट अचीव हो चुके हैं, फिर भी हमारे सब्सक्राइबर पूछ रहे हैं सोहेल भाई यहाँ से क्या हम लोग रुक सकते हैं या प्रॉफिट बुक करना है। मैं तो बोल रहा हूँ कंप्लीटली प्रॉफिट बुक कर लो, क्योंकि स्टॉक हमारा 60 आरएसआई के डाउन में आने के बाद स्टॉक का डिक्रीमेंट चालू हो गया। क्या चालू हो गया स्टॉक का? डिक्रीमेंट। आरएसआई 60 टू 40 क्या बोल के जाना जाता है? आरएसआई 60 टू 40 वो होता है जिधर स्टॉक मार्केट के अंदर कौन से भी स्टॉक के प्राइस को बढ़ाया जाता है, कौन से भी स्टॉक के प्राइस को डिक्रीज किया जाता है। फॉर एन एग्जांपल, यहाँ पे स्टॉक का ये 60 आरएसआई, ठीक है, यहाँ पे स्टॉक नीचे आया, ठीक है, ये 60 आरएसआई को लगा, ओके, यहाँ पे 60 आरएसआई का लेवल क्या है, यहाँ पे है 37.80 पैसा, ठीक है। अभी यहाँ पे जो 60 आरएसआई का लेवल है, यहाँ पे क्या है, यहाँ 40 रुपए है। जैसे स्टॉक आरएसआई 60 को ब्रेक करता है, न्यू लो लेवल्स बनाता है अपने स्टॉक के, उसी के ही ट्रेंड के, इस ट्रेंड के बनाता है। अगर इसको ब्रेक करके ऊपर जाता है तो ऊपर के कुछ नए लेवल बनाता है। तो 60 to 40 RSI increment of stock, decrement of stock, depreciation, appreciation के लिए एक तरीके से काम करता है। तो मैं आप लोगों को कंप्लीटली सजेस्ट कर रहा हूँ, अभी के लिए स्टॉक में एग्जिट हो जाइए, फिर से अपॉर्चुनिटी आएगी, मैं खुद वीडियो रिकॉर्ड करके अपलोड करके बता दूंगा।
ये मेरा telegram channel है दोस्तों, आपने अभी तक मेरा telegram channel ज्वाइन नहीं किया है तो ज्वाइन कर लीजिए for intraday live tips and stock market updates के लिए। आपको telegram channel का लिंक मेरे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। And thank you for your love and support and keep encouraging me दोस्तों। अगर आपने अभी तक मेरा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए। नोटिफिकेशन पाने के लिए नोटिफिकेशन ऑल पे क्लिक कर दीजिए।
8 फरवरी 2022 ट्यूसडे Union Bank का क्लोजिंग है 47.70 पैसा। ये मैं टारगेट निकाल रहा हूँ फॉर 9 फरवरी 2022 वेडनेसडे के लिए। वेडनेसडे लाइव मार्केट में आपको मेरे लेवल्स पे बाइंग अपॉर्चुनिटी या सेलिंग अपॉर्चुनिटी देखने को मिले। आप मेरे target and stop loss live market में लेकर चल सकते हैं दोस्तों।